गृह मंत्रालय के ऑफिस में अभी कुछ दिन पहले दोस्तों आग लगी थी। आपको याद होगा कि दिल्ली स्थित गृह मंत्रालय के ऑफिस में दूसरी मंजिल पर आग लगी, जिसमें कई अहम दस्तावेज जलकर राख हो गए। अब आपको एक और खबर, एक और जानकारी साझा कर रही हूं, वो भी दिल्ली के अंदर वायुसेना की ऑफिस में आग लगने की खबर निकलकर सामने आ रही है। एक के बाद एक मंत्रालय पर आग की लपटें जो हैं वो इन दिनों काफ़ी तेज़ी से, जी हाँ, काफ़ी तेज़ी से जाती हुई नजर आ रही हैं। आग लग रहा है मंत्रालयों में। अभी पिछले दिनों गृह मंत्री Amit Shah के दफ्तर में जो आग लगी, उसके बाद विपक्षी दल के नेताओं ने जमकर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया कि कैसे भाजपाई हार के डर से तमाम ज़रूरी फाइलों को जला रहे हैं। तमाम कांग्रेस के नेताओं ने भी इस खबर को साझा किया था। लेकिन चलिए आपको दूसरे मंत्रालय की खबर भी साझा करते हैं कि कहां और किस तरीके से आग लगी है। दरअसल दोस्तों, ट्रू स्टोरी उत्तर प्रदेश से एक पेज है, चैनल है, उसने इस खबर को शेयर किया है और साझा करते हुए लिखा है कि दिल्ली के जनपथ इलाके का वायुसेना भवन, दिल्ली की सरकारी बिल्डिंग्स में आग लगने का सिलसिला जारी है। संसद भवन के बाद वायुसेना भवन में जमकर आग जो है वो लग गई है। अब लोगों की प्रतिक्रिया सामने आ रही है। लोग कह रहे हैं कि सब जला डाला, अपना गुनाह सब छुपा डाला और आगे आगे देखो होता क्या है। कुछ तो ये भी लिख रहे हैं कि भाई सबूतों को स्वाहा किया जा रहा है ताकि सत्ता बदलने के बाद इनके खिलाफ जो है सबूत ना मिल सके। वहीं कुछ लिख रहे हैं कि राफेल की फाइल भी गई, जो कोर्ट में बोला था कि गुम हो गई है। इस तरीके से तमाम लोगों की प्रतिक्रिया सामने आ रही है कि कैसे चुनाव के दौरान और चुनाव से पहले, अभी तो रिजल्ट नहीं आया है ना दोस्तों कि हाँ रिजल्ट आ गया हो, तो ऐसे में जब आग लगने की जो लपटें सामने आती हैं तो कई सारे सवाल खड़े हो जाते हैं कि आखिर चल क्या रहा है। ऐसे अचानक, जी हाँ अचानक, वो भी सरकारी बिल्डिंगों में आग लग जाना, ये संयोग है या फिर कुछ और है? क्योंकि जाहिर सी बात है दोस्तों, जिस तरीके से आग पर आग लग रहा है वो भी कहाँ, सरकारी बिल्डिंग्स में, तो ऐसे में सवाल तो उठना लाजिम है कि क्या चल रहा है। इतना सिक्योर जगह, वहाँ पर पिछली बार कहा गया कि एसी के वेंट ख़राब होने की वजह से आग लग गया और अब जो है इस पूरे मामले की जानकारी सामने नहीं आई है कि किस वजह से आग लगी है। लेकिन लोगों की प्रतिक्रिया ज़रूर सामने आ रही है कि कुछ तो राज है, कुछ तो ज़रूरी दस्तावेज़ हैं जिनको छुपाने की पूरी कोशिश की जा रही है। एक के बाद एक मंत्रालय में आग की लपटें तेज़ी से फैल रही है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।